Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे European cricket league T10 match की, जो कि मैच होने वाला है ऐसे H B S Kreenholm versus Farmers के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ M C A T twenty यानी कि मलेशिया टी ट्वेंटी कवर की जाएगी। इसके साथ साथ कल से M C A club T twenty भी शुरू होने वाला है और इसके साथ साथ ओमान डी टेन यानी कि दस दस ओवर्स की ओमान डी टेन शुरू होने वाला है। तो ये सारी मैचेस इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल मेरी टीम और मेरी अपडेट आपको फाइनल टेलीग्राम पर मिलती रहे। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच कर दिया। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करें तो टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिएगा at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में तीन बजकर तीस मिनट पर कर्टमा ओवल मलंगा स्पेन में खेला जाएगा। Pitch Report की बात करें तो यहाँ से बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को हेल्प मिल सकती है, लेकिन कभी-कभी बड़ा स्कोर हो, भी हो जाता है और कभी-कभी टीम्स कोलैप्स भी करवा लेती है। तो यहाँ से दोनों को अच्छी खासी हेल्प मिल सकती है। बाकी एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ दस से एक सौ बीस रन के आसपास स्कोर बन सकता है आराम से, क्योंकि वैसे तो बैट्समैन को काफ़ी हेल्प मिल रही है। तो आइए चलिए बात करते हैं यहाँ से टीम एच बी सी क्रेनहोल्ट की। तो टोबिस वीसी इनकी शुरुआत काफ़ी अच्छी रही। तीनों ही मैचेस के अंदर करीबन 50 प्लस ही स्कोर रहा। एक मैच के 40 किया, 46 किया, इसके बाद 58 किया, फिर 81 किया। तो शुरुआत उनकी ज़बरदस्त रही, धाकड़ शुरुआत रही, लेकिन इसके बाद इनका परफॉर्मेंस बिल्कुल वीक रहा है। तो एक बार फिर से आशा रहे कि इनके ऊपर के एक बड़ा स्कोर कर सकते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में दिख जाएंगे आपको, कैचिंग से स्टंपिंग से अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकते हैं यहाँ से टोबियस वीसी। तो एक बार फिर से आज की मैच के लिए हम उनके ऊपर ज़रूर भरोसा जता सकते हैं, क्योंकि सामने जो टीम है वो है फार्मर और यहाँ से इनकी बॉलिंग अटैक के सामने यहाँ से अच्छा खासा स्कोर टोबियस वीसी कर सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। तो यहाँ से टोबियस वीसी को लेके जाएंगे, टाई वॉलब्रो को भी लेके जाएंगे, क्योंकि बैटिंग सेक्शन में इनसे अच्छा कोई ऑप्शन मिलने वाला नहीं है, तो दोनों को लेके जाएंगे। मनजिंदर सिंह को भी लेके जाएंगे। मनजिंदर सिंह इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उनको भी ट्राई कर सकते हो। तो एज ए प्लेयर हमें मनजिंदर सिंह को लेके जाना है। और यहाँ से देखो उनका टॉप में जितने भी प्लेयर है सारों को लेके जाएंगे यहाँ से एफ डी विंक। तो शुरुआत के लिए चार चारों प्लेयर्स को लेके जाएंगे। एफ डी विंक आपको बॉलिंग सेक्शन में दिखेंगे, मनजिंदर सिंह आपको ऑलराउंडर सेक्शन में दिखेंगे, यहाँ से तायो ब्रू आपको बैटिंग सेक्शन से दिखेंगे और यहाँ से टोबिस वीसी जो है वो आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे। तो चारों ही सेक्शन में एक एक प्लेयर है जो चारों को ही लेके जाएंगे, क्योंकि चारों का ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है। मंजीत सिंह हर एक मैच के अंदर विकेट निकाले, पिछली दोनों मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिला, लेकिन फिर भी आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते। फर्डी विंक हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, पहली मैच को अगर छोड़ दे तो बाकी हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, तो इनको तो हम छोड़ नहीं सकते। नवजीत सिंह अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो यहाँ से बैटिंग सेक्शन से इनको जरूर ट्राई करिएगा। अभी तो ज़्यादा जनता लेके आने वाली, क्योंकि बैटिंग सेक्शन में हमारे, हमारे पास ज़्यादा ऑप्शंस भी नहीं है, तो इनके लिए इनको लेके आने वाली है। तो बैटिंग सेक्शन से यहाँ से नवजीत सिंह और यहाँ से वालब्रू दोनों को लेके जाएंगे। जूलियन डी, तो इनको हम बॉलिंग सेक्शन से उठाएंगे, तो यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से जूलियन डी और यहाँ से फर्डी विंक दोनों को लेके जाना है, क्योंकि ये जो Julian D Wink, Julian D में हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं और ओवर्स भी पूरी कर रहे हैं, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। आदिल अहमद डिफरेंशियल चॉइस पर इनको ट्राई करना है, स्मॉल लीग वगैरह में मैं सजेस्ट नहीं करता, ग्रैंड लीग वगैरह खेलो तभी इनको ट्राई कर सकते हो, बाकी इतने इंपॉर्टेंस लगे नहीं है क्योंकि बॉलिंग से भी इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं। हालांकि एक मैच के अंदर दो विकेट जरूर निकाले थे, तो ऐसा कुछ हो सकता है कि Cricket है, अगर ओवर्स डालते विकेट निकाल देते तो दो नंबर वाली बात है, ऐसा अभी तक तो परफॉर्मेंस इतना कुछ खास रहा नहीं है। ऋषि मोहसन इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे बिल्कुल भी। बॉर्डन जिक ने लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं डाली, बाकी जब भी ओवर्स डालते तब विकेट निकालते हैं। हालांकि तीन बार विकेट निकाल चुके हैं, तीन बार उनको विकेट नहीं मिली और लास्ट मैच के अंदर तो ओवर्स ही नहीं की, तो इनके ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते क्योंकि ज़्यादातर ओवर्स करते करवाते नहीं, तो इनको भी हम लोग स्मॉल लीग वगैरह में तो ट्राई नहीं करेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ज़्यादा रिस्की खेलो तभी लेके जा सकते हो। बाकी Stephen Wink very important pick रहेगा, इवन स्टीफन विंक को आप कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी ट्राई कर सकते हो। हर एक मैच के अंदर बंदा विकेट्स निकाल रहा है, पिछली दोनों ही मैच के अंदर दो दो विकेट निकाले, बाकी स्कॉल्स को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, इनको भी आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तो कर सकते हो। बाकी योरान मिसी अगर खेलते तो इनको भी लेने का कोई मतलब नहीं बनता है और यहाँ से डेन डेन रान को भी लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट पिक्स की बात करें तो ये चारों को तो लेके जाएंगे, चारों बॉलर्स, ये पांचों को ही लेके जाएंगे, छः को लेके जाएंगे। तो यानी कि इस टीम से हम अगर सात प्लेयर्स लेने होंगे, जहाँ से जूलियन डी मे तक हमने छः प्लेयर्स तो ऑलरेडी ले लिए और यहाँ से स्टीफन विंक, तो सात प्लेयर हमारे यहीं से हो जाते हैं। लेकिन यहाँ से काफ़ी सारे दिक्कत होने वाली है क्योंकि यहाँ से क्रेडिट इश्यू काफ़ी सारा होने वाला है, तो किसी एक प्लेयर्स को हमें ड्रॉप करना पड़ेगा और वो हम लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम बनाते तभी इसके बारे में चर्चा करते हैं। बाकी फार्मर्स में भी ये दोनों ओपनर्स को लेके जाएंगे, जैक ट्राइब और यहाँ से असा ट्राइब। तो असा ट्राइब आपको bowling sorry wicket keeping section में दिखेंगे और जैक ट्राइब जो है आपको बैटिंग सेक्शन के दिखेंगे। दोनों ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, लगातार अच्छी बैटिंग से परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो दोनों को लेके जाना होगा। बाकी सुमेर से जितने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे।
अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ट्राई कर सकते हो। बैटिंग से इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, हालांकि एक बार उन्होंने 47 रन की पारी जरूर के लिए, तो देख लेते हैं डिफरेंशियल चॉइस पर इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी थोड़े से रिस्की रहने वाले स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग वगैरह में, या फिर आप बड़े मेंबर वाली जब लीग खेलते हो दस ग्यारह मेंबर वाली चार मेंबर वाली, तो उसमें आप ट्राई कर सकते हो। Charles Perchard very important pick रहेंगे, इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस रहने वाले हैं चार्ल्स परचंड, तो इनको तो हम हमें लेके जाना होगा। जेम्स स्मिथ को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। विल परचंड अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी ले सकते हो, बाकी हर एक मैच के अंदर बंदा विकेट निकाल रहा है, तो ये अपनी जरूर याद रखिएगा, पूरा पूरी ओवर्स भी कर रहा है और विकेट्स भी निकाल रहे हैं, तो डिफरेंशियल चॉइस पर इनको जरूर ट्राई करना है। कैन होन ने लास्ट मैच के अंदर चार विकेट निकाल लिए थे <clears throat> लेकिन ओवर सिर्फ एक ही की थी, तो रेगुलर बेसिस पर पूरी ओवर्स करते नहीं है, तो थोड़े से रिस्की रहेंगे, लेकिन चार विकेट ले गए थे लास्ट मैच के अंदर, तो हो सकता है अगली मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा सकते हैं, दो ओवर्स करवा सकते हैं, तो इनको भी अपने हिसाब से ट्राई कर सकते हो। लेकिन क्रेडिट इश्यू की वजह से मेरी टीम में ये फिट बैठते नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग लास्ट में देख लेते हैं, इनके बारे में चर्चा करते हैं। बाकी जोएल रिचर्डसन को जरूर लेके जाना होगा, हर एक मैच के अंदर कंसिस्टेंसी से विकेट निकाला, एक मैच के अंदर उनको विकेट नहीं मिला, बाकी हर एक मैच के अंदर विकेट निकालता हुआ आ रहा है। जेम्स परचंड को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, ऐसे पाल्मर को लेने का कोई मतलब नहीं बनता, हालांकि दो मैच में उन्होंने भी विकेट जरूर निकाले हैं यहाँ से, तो देख लेते हैं अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो ट्राई करेंगे। बाकी जॉर्ज रिचार्डसन हर एक मैच के अंदर विकेट निकाले, पिछली दोनों ही मैच के अंदर दो दो विकेट निकाले, तो इनको मैं ज़रूर अपनी टीम में लेके जाऊंगा। तो बेंच की बात करें तो कैमरन गिब्स यहाँ से, जेडी ग्रूसी, वारविक फर्थ और यहाँ से पॉल कैंप, इनमें से कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रहने वाली है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से यहाँ से मैं दो विकेट कीपर के साथ जा रहा हूँ, टी वी सी और यहाँ से ए ट्राइब को मैंने पिक किया हुआ है। ए ट्राइब की जगह पर आप अच्छे बॉलर्स को लेना चाहो तो अच्छी पिक बन सकती है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो तो टीवीसी के ऊपर भी रिस्क ले सकते हो, क्योंकि पिछली कुछ मैचेस से उसने बिल्कुल परफॉर्मेंस दिया नहीं है, तो आप दोनों में से किसी एक विकेट कीपर के ऊपर रिस्क ले सकते हो। तो हम लोग असा ट्राइब के ऊपर ले रहे हैं क्योंकि ये बंदा कभी भी बड़ा स्कोर कर सकता है। बाकी बैटिंग सेक्शन से यहाँ से जे ट्राइब, एन सिंह और यहाँ से टी वालब्रू को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ से एम सिंह, यहाँ से सी परचर्ड और यहाँ से डब्ल्यू परचर्ड को मैंने पिक किया हुआ है। आप अगर चाहे तो यहाँ से बी can Kahneman को ले सकते हो। बाकी बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से यहाँ फर्डी विंक, यहाँ से जेडी में जी रिचार्डसन और यहाँ से एड्स विंक को मैंने पिक किया हुआ है। आप अगर चाहे तो यहाँ से जे रिचार्डसन को भी मौका दे सकते हो, काफ़ी अच्छी पिक हो सकता है, अपने दिन के हिसाब से एक दो विकेट जरूर निकालता है। तो कुछ इस तरह से टीम बन रही है मेरी। कैप्टन हमारे रहेंगे यहाँ से एम सिंह और वाइस कैप्टनशिप हमारे सी परचर्ड रहने वाले हैं। लेकिन याद रहे ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दी है। इन केस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यार फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग की टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो यह अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली बार अच्छे मैचेस और अच्छी टूर्नामेंट के वीडियोज़ आपको जल्दी से जल्दी इसी चैनल पर मिलते रहे। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाकी एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ मिलेंगे। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।